हलो गाईज, होनर की और से होनर X10 चाइना में 20th में को लाँच किया जा चुका है और जो इसकी फर्स सेल है वो भी 26 में से स्टार्ट होने वाली है ये एक बजट 5G स्मार्टफोन होगा जिसमें होनर की और से काफी बेटर फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और इसी के साथ ये Xiaomi के Redmi K20 को सीदे सीदे टक कर देने वाला है इस वीडियो में बात करेंगे इसकी confirm specifications के बारे में क्या कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा अगर आप हमारे चैनल पढ़ नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी latest एक वीडियो के लिए तो गाइस बात करें सबसे पहले इसकी performance को लेकर तो यहाँ पर आपको Kiran A20 का 5G chipset देखने को मिल जाएगा जो की 7 nanometer के architecture पर run करने वाला है इसी के साथ इसमें Mali G57 का 6-core GPU देखने को मिलेगा जो की आपके gaming performance को काफी boost करने वाला है अगर बात करें इसके display की तो 6.63 इंचिस की full HD resolution की display होगी जो की IPS LCD panel होने वाला है और इसी के साथ यह 90 Hz के refresh rate के साथ आएगी अगर बात करें इसके RAM variant की तो यह 3 variant में देखने को मिलेगा 6GB, 64GB, 6GB, 128GB and 8GB, 128GB जिसमें LPDDR4X का RAM support देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इसके camera setup की तो back side में triple camera setup देखने को मिलेगा जिसमें primary sensor होने वाला है 40MP का इसी के साथ 8MP का ultra wide angle lens, 2MP का depth sensor देखने को मिल जाएगा इसका जो wide angle sensor रहने वाला है वो 120 degree तक ultra wide देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इसके front selfie camera की तो यहाँ पर 16MP का एक pop-up selfie camera देखने को मिलेगा जो की काफी better selfies को क्लिक कर पाएगा अगर बात करें इसके कुछ other features की तो यहाँ पर आपको android 10 का support देखने को मिलेगा जिसमें magic UI 3.1 का support देखने को मिल जाएगा और इसी के साथ आपको इसमें google application का भी support देखने को मिलने वाला है इसी के साथ 3.5 mm headphone jack type c port and side mount and fingerprint sensor के साथ यह smartphone आएगा अगर बात करें इसके color variant की तो यहाँ पर आपको 4 color variant देखने को मिलेंगे blue, black, orange and silver इसी के साथ बात करते हैं इसकी battery capacity की जिसमें आपको 4,300 mAh की battery capacity मिलने वाली है जिसमें 22.5 watt का fast charger support देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इसके इंडियन launch date की तो यहाँ आपको जून या फिर जुलाई में देखने को मिलने वाला है और जो इसकी pricing रखी गई है चाइना में वो 6GB 64GB के variant की 20,000 रखी गई है इसका जो 6GB 128GB variant है उसकी pricing 23,000 एंड जो इसका higher variant है 8GB 128GB उसकी pricing चाइना में रखी गई है 25,000 के अराउंड अगर इसमें कुछ difference होगा तो 1 से लेकर 2000 का इसमें आपको difference देखने को मिल सकता है आपको ये smartphone कैसा लगा आप हमें comment करकर जरू बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें शेयर करें और इसी तरह की किसी भी smartphone और technical update से जूड़ी वीडियो के लिए हमारे channel को subscribe करकर bell icon को press करें थैंक्स वर वाचिंग मिलते हैं अपनी next वीडियो में